स्वागत है। बोलो शंकर भगवान की जय। सोनका जी ने कहा, महान भाग दोस्तों, आपको आ, हमारे चैनल आप सबका स्वागत। बोलो शंकर भगवान की जी। आज ना शिव पुराण में आपको देवराज को शिवलोक की प्राप्ति और उनके पापों से भयंकर बैराग की की बस बैराग के, के बारे में आप सबको बताएंगे। तो सोनका जी कहने कहा, महान भाव सूत जी, आप धन्य हैं, परमार्थ तत्व के ज्ञाता हैं। आपने कृपा करके हम लोगों को यह बड़ी अद्भुत एवं दिव्य कथा सुनाई है। भूतल पर इस कथा के समान कल्याण का सबसे साधन दूसरा और कोई नहीं। यह बात हमने आज आपको कृपा से निश्चय पूर्वक समझ ली है। सूत जी, कलयुग में इस कथा के द्वारा कौन कौन से पापी शुद्ध होते हैं, इन्हें कृपा पूर्वक बताइए और इस जगत को कृतार्थ कीजिए। सूत जी कहते हैं, मुनि, जो मनुष्य पापी, दुराचारी, खल, काम और क्रोध आदि से निरंतर डूबे रहने वाले वे भी इस पुराण के श्रवण पठन पठन से अवश्य शुद्ध हो जाते हैं। इसी विषय में जानकर मुनि इस प्राचीन इतिहास का उदाहरण दिव्या करते हैं, जिसके श्रवण मात्र से पापों का पूर्ण तथा नाश हो जाता है। पहली की बात यह है कि बहुत हम्म, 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 पहली की बात यह है कि एक ब्राह्मण था जो ज्ञान में अत्यंत दुर्लभ, दरिद्र एवं रस बेचने वाला तथा वैदिक धर्म से विमुख था। इस स्नान संध्या आदि कर्मों से भ्रष्ट हो गया था और वैश्य व्रत में तत्पर रहता था। उसका नाम था देवराज। तो वह अपने ऊपर विश्वास करने वाले लोगों को ठगा करता था। उसने ब्राह्मणों, क्षत्रियों, वैश्य, शूद्रों और दूसरों को भी अनेक बहानों पर मार मार कर उनका धन हड़प कर लिया था। पर इस पापी का थोड़ा सा भी धन कभी धर्म के काम में नहीं लगा करता था और वैश्यगामी का सब प्रकार से आभात भ्रष्ट था। इसीलिए वह एक दिन घूमता घूमता वह दिव्यलोक में प्रतिष्ठा और प्रयाग में जा पहुंचा। इसीलिए आपको ये देखिए एक वैश्य की कथा सुनाई थी और वो दुराचारी था, अपना काम धन जो है दूसरों को चुरा चुरा कर ले जाता था। तो आप दोस्तों छोटी सी शिव पुराण की कथा आपको बताइए, अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब। कल आपको दोस्तों इससे आगे की कथा। बोलो शिव पुराण भगवान।